हेलो, how are, खाना खा के जाना। EXADEMY रीडिफाइनिंग EDUCATION, आज का टॉपिक है Gauss. <clears throat> खुशी की बात ये है, मतलब खुशखबरी ये है कि ये सब हम लोग सीख चुके हैं। कहाँ बताइए ज़रा? लीनियर अलजेब्रा के कोर्स में हम इतना डिटेल में पढ़ाए थे कि वहाँ पे बहुत सारे मेथड्स थे इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए। वहाँ पे मैंने आपको Gauss एलिमिनेशन भी सिखा दिया था, Gauss सीडल इटरेशन भी सिखा दिया था, है ना। तो चलो इसको देखते हैं। Gauss सीडल इटरेशन और Gauss जॉर्डन दो अलग-अलग Gauss के मेथड हैं। क्या है? Gauss सीडल इटरेशन मेथड और Gauss जॉर्डन डायरेक्ट मेथड। आपको ये चीज ध्यान रखना है कि ये जो है ना, कभी-कभी क्वेश्चन में सीडल वीडल ऐसा कुछ यूज करेगा कि नहीं करेगा, आ, ठीक है कर भी सकता है, बट आपको ये अच्छे से ध्यान रखना चाहिए कि ये इटरेशन मेथड है, ये इटरेटिव मेथड है, इसमें हम लोग इटरेट करते रहते हैं। और ये आपका Gauss का डायरेक्ट मेथड है, ठीक है। तो Gauss और सीडल ने मिलकर के इटरेशन मेथड डेवलप किया और Gauss और जॉर्डन ने मिलकर के डायरेक्ट मेथड डेवलप किया। तो एक एक करके सीखेंगे हम लोग Gauss सीडल मेथड में। देखिए, apply Gauss Seidel iteration method to solve the following system of equations two x plus <clears throat> y minus two z plus seventeen, sorry equal to seventeen और three x plus twenty y minus z is equal to minus eighteen, two x minus three y plus twenty z is equal to twenty five and correct up to three decimal places. ये रहा आपका एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम स्टार्टिंग में दिखा दे रहे हैं ताकि आपको कंफर्ट फील होगा कि कितना आसान है ये वाला कोर्स और छोड़ना तो बिल्कुल भी नहीं है। दूसरा क्वेश्चन आपको दिख रहा है कि find the solution of the system. ये एक सिस्टम ऑफ इक्वेशंस दिया यूजिंग Gauss सीडल मेथड। यहां पे क्या पूछा? ये Gauss सीडल इटरेशन मेथड पूछा। यहां पे बोल रहा है तीन डेसिमल प्लेस तक बताइए, नंबर ऑफ इटरेशंस नहीं बोला लेकिन नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस बोल दिया है। यहां पे बोला चार इटरेशंस बताइए और उसमें आप जितना भी डेसिमल प्लेसेस आप लेना चाहें हो, बेटर है कि चार या पांच आप डेसिमल प्लेसेस तक लेकर के सॉल्व करेंगे तो ज्यादा वो एक्यूरेट होगा। तो ये क्वेश्चन पूछा था पिछले साल ही 2019 में, ये क्वेश्चन आया था 2015 में। और नंबर थ्री क्वेश्चन है using Gauss Seidel iterations method perform three iterations. यहां पे भी आपको तीन इटरेशंस बोल दिया है कि तीन इटरेशन बउआ करो। 2014 में पूछ दिया है Gauss सीडल इटरेशन। और अप्लाई Gauss सीडल मेथड, फिर से Gauss सीडल मेथड पूछा है जिसमें आपको कुछ इनिशियल इटरेशंस, इनिशियल वैल्यूज लेके दिए हुए, carry out computations for 2 iterations पूछ दिया, ठीक है। तो देखो यहाँ पे 2019 में पूछा, फिर पा-, 15 में, 14 में, और इस तरह से पूछा है, रेगुलरली पूछ रहा है, ठीक है। तो we generally use Gauss Seidel method when one of the coefficient is greater than और equal to the absolute value of other two. जो इनिशियल वाला जो लीनियर अलजेब्रा का लेक्चर है ना, उसमें जब मैंने ये बताया था तो, तो मुझसे एक त्रुटि हुई थी, भयंकर ब्लंडर हो गया था कि मैंने उसमें डायगनली डोमिनेंट वाला कॉन्सेप्ट आपको दिया नहीं था, उसमें मुझे करेक्शन वीडियो कर करके वो करना पड़ा था। तो लिंक था, करेक्ट मैंने कर दिया था, हालांकि वो गलत, गलत नहीं है, लेकिन अगर आप, अ, मिस कर दिए हो, अगर आप उसको आप थोड़ा सा गलत देख लिए हो, तो वहाँ पे मैंने करेक्ट कराया था, उसका एक करेक्शन वीडियो का लिंक भी डाला था, आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाकर के देख सकते हो, वरना इसको भी सीख लो, समझ में आ जाएगा। तो Gauss सीडल इटरेशन में क्या चाहिए हमको, कंडीशन जो है ना, ये वाला सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस का ये डायगोनली डोमिनेंट होना चाहिए। लिखो पहले, डायगोनली डोमिनेंट क्या होना चाहिए, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस मेरे डायगोनली डोमिनेंट होने चाहिए। जब तक मेरा डायगोनली डोमिनेंट नहीं है, सॉरी, जब तक मेरा diagonally dominant system of linear equations नहीं है, तब हम इसमें स्टेप आगे नहीं बढ़ सकते। डायगोनली डोमिनेंट कहने का मतलब है कि देखो यहाँ पे, अ, डायगोनल देखो, पहले इस इक्वेशन, इस सिस्टम का डायगोनल देखो, और यहाँ पे जो डायगोनल के कोएफिशिएंट्स है ना, वही बड़े होने चाहिए एज कंपेयर्ड उन, उनका मैग्नीट्यूड, मतलब इनका जो, इसका जो मैग्नीट्यूड है ना, मैग्नीट्यूड मैं बोल रहा हूँ, साइन में मत जाना, इसका जो मैग्नीट्यूड है वो इस, इस और इसके सम के बड़ा, बड़ा होना चाहिए। जैसे 2, 1 और 3, सॉरी 2, इसका मैग्नीट्यूड कितना है, 2 है। देखो, देखो पहला वाले का, तो पहला वाले को देखो, डायगोनल इधर है ना, 10 जो है ना ये बड़ा होना चाहिए किससे, इसका कोएफिशिएंट क्या है, माइनस टू है, लेकिन मैग्नीट्यूड कितना है, 2 है, तो हम लिखेंगे 2 प्लस इसका मैग्नीट्यूड कितना है, 1 है, और इसका कितना है, एक्स फोर का कोएफिशिएंट है माइनस वन, लेकिन मैग्नीट्यूड कितना है, 1 है, तो हम इसमें कर देंगे 1। कितना हो गया, two plus one plus one, दो एक तीन एक चार, मतलब 10 is greater than 4। क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है? हाँ है। तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि ये वाला तो सही है, परफेक्ट। अगला लाइन देखो, इस वाले लाइन में जो इस, ये जो वैल्यू है, इसका वैल्यू इसका मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड से ज्यादा होना चाहिए। तो क्या लिखा, 10 रखो और चेक करो कि इधर क्या है, इधर है 2 प्लस 1 और प्लस 1। हम फिर से बता दे रहे हैं, प्लीज भगवा, ये माइनस साइन पे मत जाना, उसके मैग्नीट्यूड पे ध्यान देना है। तो यहाँ पे कितना है, टू है, वन है, वन है, तो two plus one plus one तो चार हो गया। तो यहाँ पे भी तो बोल सकते हैं ना, तो ये कंडीशन भी सेटिस्फाइड है, तो ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। उसी तरह से इसको चेक करो, इसको चेक करो, अगर ये कंडीशन ठीक है तभी आप उसको लगा सकते हो। बाय चांस अगर ये डायगोनली डोमिनेंट नहीं है तब हम उसमें रीशफल करेंगे या अरेंज करेंगे। कहने का तात्पर्य ये है, देखो <coughs> मेरी कमर दुखने लग गई है बहुत देर से, घंटों घंटों में खड़ा रहता हूँ, ठीक है। तो ये जो चीज़ है ये डायगोनली डोमिनेंट है ना, तो डायगोनली डोमिनेंट तो है। बाय चांस मान लो कि हम कुछ इस तरह से लिखे हुए हैं, ten x one minus two x two minus x three minus x four is equal to three है, और minus two x one plus ten x two minus x three minus x four is equal to fifteen है। अब हम क्या कर रहे हैं, नीचे वाले को ऊपर लिख दे रहे हैं, minus x one minus x two minus two x three plus ten x four is equal to minus nine है, और ये क्या है, minus x one minus x two plus ten x three minus two x four is equal to सत्ताईस। अब चेक करो क्या ये डायगोनली डोमिनेंट है क्या, इसको देखो, इसको देखो, इसको देखो, इसको देखो, डायगोनली देखो, क्या ये डायगोनली डोमिनेंट है? आप बोलोगे हाँ ये कंडीशन तो सेटिस्फाई कर रहा है, ये वाला भी सेटिस्फाई कर रहा, लेकिन ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि इसका जो मैग्नीट्यूड है वो इस, इसके और इसके सम के बराबर नहीं है। इसका मैग्नीट्यूड है टू और हमको वन, वन और टेन, मतलब one plus one plus ten, ये कितना हो गया, बारह हो गया। तो टू इज, uh, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा, तो इसीलिए चीज नहीं है। इस, अगर हमको क्वेश्चन ऐसा दिया रहेगा ना, तब हम क्या करेंगे, देखेंगे अच्छा ऐसा करने से कि इसको इधर शिफ्ट अगर हम कर देते हैं, इसको इधर शिफ्ट कर देते हैं, तब मेरा काम बन सकता है, जो कि ये क्वेश्चन है आपके पास। हालांकि ये दिया हुआ है, लेकिन कभी-कभी आपको छकाने के लिए ऐसा रीशफल करके आपको दे सकता है। तो पहले आप उसको डायगोनली डोमिनेंट में कन्वर्ट करिएगा, फिर आप प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं जो आपको करना है Gauss सीडल मेथड के लिए। यहां पे आपको क्या करना है कि जैसे ही आपने इसको डायगोनली डोमिनेंट में कन्वर्ट कर दिया, तो पहले वाले इक्वेशन से x1 को सब्जेक्ट ऑफ फॉर्मूला बनाओ। यहां पे कितने वेरिएबल्स हैं, चार, x1, x2, x3, x4। और आपको क्या निकालना है, x1, x2, x3, x4 के वैल्यूज निकालने हैं। मतलब x1 is equal to something, x2 is equal to something, x3 is equal to something, x4 is equal to something. वो सब आपको वैल्यूज निकालनी है। तो पहला इक्वेशन से आपको x1 is equal to क्या होता है उसका सब्जेक्ट ऑफ फॉर्मूला बनाओ। लेफ्ट हैंड साइड में सिर्फ और सिर्फ x1 रखो, राइट हैंड साइड में सब फेंक दो जो कुछ भी है। सेकेंड वाले इक्वेशन से आप x2 is equal to something लिखो, थर्ड वाले इक्वेशन से आप x3 is equal to something लिखो, फोर्थ वाले इक्वेशन से आप x4 is equal to something लिख दो। तो वही चीज लिखा हुआ है यहाँ पे, देखो देखो मैं हट जाता हूँ, इसको छापो।
क्या लिखा हुआ है, x one is equal to three x two plus x three plus x four by ten, x two is equal to fifteen plus two x one plus x three plus x four by ten, x three is equal to twenty seven plus x one plus x two plus two x four by ten, और x four is equal to minus nine plus x one plus x two plus two x three divided by ten. ठीक है, ये आपको करना है। इसके बाद when we get a particular value then we will not use the previous value of the constant. ये बुकिश लैंग्वेज है लेकिन आप समझिए, यहां पे इस वाले इक्वेशन में जैसे आपने x1 लिखा है ना, तो x1 का three two x two plus three x three plus x four, मतलब आपको x two x three x four आप इनिशियल वैल्यूज कुछ लोगे, उसका पुट करके आपको सपोज मान लो x1 का वैल्यू आया है फाइव, x1 का वैल्यू आया है फाइव। अब अगला इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए आप x1 के जगह पे यहां पे जो आपने, सॉरी, यहां पे आपने x1 को सॉल्व, x2 को सॉल्व करने के लिए यहां पे जो x1 की वैल्यू आप लोगे ना, वो क्या लोगे, ये वाला वैल्यू लोगे। आए समझ में? अब देखो यहां से जैसे ही पुट करोगे तो मान लो x2 is equal to some कुछ निकाला, तो ठीक है चलो हम मान लेते हैं सेवन आ गया। अब इस x3 को सॉल्व करने के लिए यहां पे जो आप x2 की वैल्यू लोगे वो यहां वाला वैल्यू मत ले लेना, क्या लोगे, अपडेटेड वैल्यू लोगे। तो x2 का वैल्यू ऑलरेडी आपके पास आ चुका है सेवन, तो क्या लोगे, x2 के जगह पे ले लोगे सेवन। और इसी इक्वेशन में x1 का वैल्यू आपका, सॉरी x2 का वैल्यू तो आ गया था फाइव, सॉरी x2 का वैल्यू आ गया सेवन, और x1 का अपडेटेड वैल्यू क्या आया था, फाइव आया था, तो फाइव को यहां लोगे और x2 को सेवन लोगे। समझ में आ रहा है? उसी तरह से आपको प्रोसेस कैरी फॉरवर्ड करना है। तो Gauss सीडल मैं समरी बता देता हूं। जैसे Gauss सीडल है ना, इसमें आपको दो इंपॉर्टेंट चीज याद रखने हैं। पहला कि आपको डायगोनली डोमिनेंट होना चाहिए, डायगोनली नोट करो डोमिनेंट होना चाहिए, और दूसरा <clears throat> इसमें हमेशा अपडेटेड वैल्यूज लेते रहने चाहिए। अपडेटेड वैल्यूज आपको हर स्टेप में लेते रहना चाहिए, in each step, in each step, her step में आपको लेटेस्ट अपडेटेड वैल्यू को ही लेना है, ना कि आपको इनिशियल वैल्यू लेना है। क्लियर हो गया कि नहीं? ठीक है, इतना ही बताना था मुझे। तो ये आप लिख सकते हो, बस इसका ये इंपॉर्टेंट है कि आप ये लिखोगे ना, जैसे मान लो कुछ क्वेश्चन आ गया आपका एल्गोरिथम बनाने के लिए, फ्लो चार्ट बनाने के लिए, तो उसमें आपको जनरल स्टेटमेंट्स लिखने पड़ते हैं, तो आप इस तरह से के के टर्म्स में लिख सकते हो, k plus one is equal to this this. तो यहाँ पे देखो हम x one k plus one मतलब न्यू वैल्यू हमको चाहिए ना, तो हम इसका इनिशियल वैल्यूज लिए हैं एक्स टू के, एक्स थ्री के, एक्स फोर के। लेकिन जब हम एक्स टू के प्लस वन इसका निकालेंगे तो यहाँ पे जो हमको एक्स वन चाहिए होगा वो कौन सा वैल्यू लेंगे, आ, एक्स, इनिशियल वैल्यू नहीं लेकर के उसका अपडेटेड वैल्यू, अपडेटेड वैल्यू तो हमको ये आया है तो हम वो यहाँ पे पुट करेंगे। अब क्योंकि यहाँ पे हम x2 ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तब x2 x3 निकालने के लिए अब हमको x2 जो लेना पड़ेगा वो ये वाला लेना पड़ेगा, ठीक है। और x4 निकालने के लिए हमको जो x3 चाहिए होगा वो कौन सा चाहिए होगा, ये वाला चाहिए होगा। तो वही देखो हर स्टेप में अपडेटेड वैल्यूज लिया जा रहा है, ठीक है। और इनिशियल वैल्यू हम लोग क्या करते हैं कि जो इनिशियल वैल्यू होता है ना कि सबको हम लोग जीरो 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 मान करके चल लेते हैं, ठीक है। जैसे आप x1 is equal to subject of formula बनाए हो ना भैया, यहाँ पे इस, इसमें देखो, यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, x1 को आप इनिशियल वैल्यूज मतलब सॉरी x1 आप कैलकुलेट कर रहे हो, लेकिन आपको x2 x3 x4 नहीं पता, तो यहाँ पे आप क्या पुट करोगे, x2 के जगह पे आप जीरो डालोगे, x3 के जगह पे जीरो, x4 के जगह पे जीरो। अब जो x1 आया है वो x1 यहाँ पे आएगा, x3 आपको नहीं पता तो x3 के जगह पे फिर जीरो ही आएगा, x4 के जगह पे भी जीरो ही आएगा। क्यों? क्योंकि इससे पहले आपने x3 x4 नहीं निकाला है। अब अगला स्टेप देखो, यहाँ पे आप x3 चाहिए आपको और इसमें आपको x1 चाहिए, x2 चाहिए और x4 चाहिए। x1 क्या लोगे, x1 zero नहीं लोगे। अब x1 क्या लोगे, x1 यहाँ पे सपोज जो कुछ वैल्यू आया है उसी वैल्यू को यहाँ पे हम x1 में लेंगे, ठीक। x2 कौन सा लेंगे, यहाँ पे x2 को मैंने जीरो लिया था, लेकिन यहाँ पे हम x2 को जीरो नहीं लेंगे, क्या लेंगे, जो मेरा लेटेस्ट अपडेटेड वैल्यू आया है उसको हम लोग यहाँ लेंगे। x4, इससे पहले तो हम x4 नहीं कैलकुलेट किए तो मेरे पास तो नहीं है, अज्यूम्ड वैल्यू लेके ही चलना है, तो हम x4 को यहाँ पे हम जीरो ले लेंगे। अगला स्टेप देखो, अब यहाँ पे आपको x4 कैलकुलेट करना है, तो x1 कौन सा लोगे, x1 आप अपडेटेड लोगे, x1 आपने जो निकाला था अपडेटेड वो यहाँ पे आएगा, x2 जो आपने अपडेटेड निकाला था वो यहाँ पे आएगा, x3 जो आपने अपडेटेड निकाला है अभी ताजा ताजा वो यहाँ पे आएगा। इस तरह से आपको इटरेशन कैरी फॉरवर्ड करते रहना है जब तक आपको सही और अच्छा सॉल्यूशन आपको नहीं मिल जाता है। तो I hope ये समझ में आ गया होगा। <coughs> तो वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है, put the updated values and all. So first iteration में ये पुट किया तो x1 देख लो, इसको नोट करो, इसमें कुछ बताने का है नहीं, ये हम ऑलरेडी बता चुके हैं। इस पे थोड़ा ध्यान दो, फोकस करो, दिमाग शांत करो, खुद से समझो क्या लिखा हुआ है। मैं थोड़ा बैठ जाता हूँ, मेरी कमर दुख रही है। First iteration, second iteration, third iteration, fourth iteration वगैरह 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 वगैरह, इस तरह से आप कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आपको सॉल्यूशन क्या मिलेगा, x1 की वैल्यू आ गई कुछ, x2 आ गया, x3 आ गया, x4 आ जाएगा। फोर्थ इटरेशन के बाद आपको ये सारी वैल्यूज मिल जाएगी। जब ये सारी वैल्यूज को आप इसमें पुट करोगे ना, तो हो सकता है कि आपको एग्जैक्ट ये सब चीज सेटिस्फाई ना करे, कुछ दशमलव दशमलव में कुछ आए, पॉइंट्स पॉइंट्स में कुछ आए, तो उससे डरना घबराना नहीं है, क्योंकि न्यूमेरिकल एनालिसिस में आपको कभी भी होल नंबर्स में आंसर नहीं मिलेगा, आपको कभी भी आपको एग्जैक्ट वैल्यूज नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है। तो उससे आपको घबराना डरना नहीं है। तो ये सब मिटा देते हैं, ठीक है, ये हो गया। अब अगला मेथड देखो, Gauss जॉर्डन मेथड। इसमें क्या करते हैं, बहुत सिंपल है, आइडेंटिटी बनाना है। एक, क्या बोलते हैं उसको, अरे कौन सा मैट्रिक्स बोलते थे, भूल गया मैं। हम्म, नहीं नहीं वो चीज नहीं है, यहाँ दूसरा है। यहाँ पे explain the main steps of the Gauss, ये देखो 2017 में क्वेश्चन पूछा है, explain the main steps of the Gauss Jordan and apply this method to find the inverse of the matrix. Gauss Jordan method आपको अप्लाई करना है और इसका आपको इनवर्स कैलकुलेट करना है। तो बहुत सिंपल है। तो in Gauss Jordan method we reduce the matrix, जैसे कोई मैट्रिक्स ए है, to the form I and in the process the matrix I is transform to A inverse, that is ये वाला, ये चीज करना है आपको। तो क्या करोगे, जो मैट्रिक्स आपको दिया हुआ है ना उसको आप पहले लिख लोगे। तो यहाँ पे जो मैट्रिक्स दिया हुआ है वो हम पहले लिखेंगे, क्या 266 लिखा, फिर 286 लिखा और उसके बाद 268 लिखा, ये लिख दिया है। अब यहाँ पे एक इस तरह से कुछ लाइन खींच दो और आइडेंटिटी मैट्रिक्स ले लो इधर 1 0 0 0 1 0 0 0 1। अब इसमें आप तो महारत हासिल आपको ऑलरेडी हो चुकी है कि कैसे रो ऑपरेशंस वगैरह करते हैं। रो ऑपरेशन करके पलटना है आपको चीजों को, मतलब आपको इसको आइडेंटिटी बनाना है, इस वाले मैट्रिक्स को, इस वाले मैट्रिक्स को आपको आइडेंटिटी बनाना है। मतलब यहाँ पे 1 0 0 चाहिए, यहाँ पे 0 1 0 चाहिए, यहाँ पे 0 0 1 चाहिए। जब आप ऐसा करोगे तो ऑटोमेटिकली इधर जो मैट्रिक्स मिलेगा वो उसका इनवर्स मिल जाएगा। ये है उसकी खूबसूरती। रो ऑपरेशन पे हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हम लोग हजार बार बात कर चुके हैं लीनियर अलजेब्रा में, 68, 67 पता नहीं कितने लेक्चर्स थे, कितनी बार हम लोग रो ऑपरेशंस किए थे उसमें। तो इसमें आप ऑलरेडी कर लिए हो पूरा कोर्स, तो आप ऑलरेडी स्ट्रांग हो गए। धन्यवाद। और ये कौन सा लैंग्वेज है आप बताइएगा, ये सबको पता होना चाहिए, हमारी फेवरेट उर्दू, ठीक है। बहुत ही मीठा लैंग्वेज है, होता ना कुछ लोग लेकिन है ना चिल्लर्स जो नफरत करते हैं चीज़ों से, तो उनको एक पैगाम, आप जितनी नफरत फैलाएंगे फैंटास, हम लोग उतनी मोहब्बत फैलाएंगे, और मोहब्बत नफरत पे बहुत भारी पड़ती है। मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में। प्रणाम।